एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Raunak Recipe में। आज मैं आपके लेके आया हूँ tomato soup की recipe. नॉर्मली जब हम घर पे टमाटर सूप को बनाते हैं, हमारा tomato ka soup तो हेल्दी बनता है, लेकिन होटल वाला टमाटर का फ्लेवर नहीं आ पाता है। आज हम होटल जैसा tomato soup घर पे बनाएंगे, तो बिना देर किए हुए जानते हैं tomato soup kaise banate hain। बट फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं tomato soup की recipe. टमाटर का सूप बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे चार टमाटर लिए हैं। मैंने यहाँ पे हाइब्रिड वाले टमाटर यूज किए हैं, ये थोड़ा सा खट्टे कम होते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे टमाटर को, जो टमाटर की आँख होती है, यानी जो टमाटर का साइड का हिस्सा होता है, उसे काट लेना है। उसके बाद हमें टमाटर को बारीक तरीके से काट के एक प्लेट में रख लेना है। साथ ही मैंने यहाँ पे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ ली हैं, लहसुन हमारा ऑप्शनल है। साथ ही लिया है एक इंच अदरक बारीक कटा हुआ। साथ ही डालेंगे दो चम्मच Tomato ketchup, चार चम्मच sugar यूज करेंगे हम। साथ ही लेंगे एक चौथाई चम्मच black pepper, दो चम्मच cornflour यूज करेंगे हम। साथ ही यूज करेंगे butter. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं tomato soup की recipe in Hindi. Tomato soup बनाने के लिए सबसे पहले अब हमें यहाँ पे कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेना है। जब कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए तो उसके बाद इसमें हम डालेंगे butter. साथ ही डाल दें इसमें लहसुन। लहसुन हमारा ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो न डालें। और साथ ही डाल देंगे इसमें बारीक कटी हुई अदरक। अदरक को आप टमाटर के सूप में ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो अब हमें यहाँ पे butter में एक अच्छे से बबल आने तक यहाँ पे इसे अच्छे से भून लेना है। तो butter में हमारे अच्छे से बबल आ चुके हैं। तो अब यहाँ पे डाल रहे हैं हम बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर को जितना बारीक हो सके उतना बारीक काट लें। और साथ ही यहाँ पे डाल देंगे हम नमक। अब हमें टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और टमाटर को सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। और टमाटर को थोड़ा सा जल्दी पकाने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाला है। और पानी डालने के बाद इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे हम कवर करेंगे और कवर करके सात से आठ मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे ढक के पका लेंगे। तो मैंने यहाँ पे टमाटर को सात से आठ मिनट के आसपास ढक के पका लिया है। तो इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा टमाटर है बहुत ही अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम यहाँ पे डालेंगे चीनी। चीनी डालने से जो हमारा tomato soup का जो खट्टापन है वो बैलेंस होता है। साथ ही यहाँ पे डाल देंगे हम tomato ketchup. साथ ही यहाँ पे डाल दें काली मिर्च पाउडर और इसे कर दें एक बार अच्छे से मिक्स।
अब यहाँ पे हम डालेंगे पानी। मैंने यहाँ पे दो गिलास पानी डाला है, अराउंड 500 ml के आसपास है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितने भी आपको सूप चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी को डाल सकते हैं। तो इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं और Tomato soup में मीडियम फ्लेम पे दो से तीन उबाल आने देंगे। तो इसमें एक उबाल आ चुका है, तो इसे हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे और इसमें दो उबाल हम और आने देंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे Tomato soup में तीन उबाल आ चुके हैं। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और चलते हैं अब अगले प्रोसेस की तरफ। अब हमें यहाँ पे लेनी है एक छन्नी और छन्नी की मदद से Tomato soup को छान लेना है, यानी जो उसका सूप है वो अलग कर लेना है और जो उसका जो बाकी टमाटर का छिलका है उसे हम अलग कर लेंगे। और उसके बाद एक स्पून की मदद से इस तरीके से प्रेस करते हुए छिलकों को अलग कर लेंगे और सूप को हमें अलग कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे टमाटर के जो सूप है उसको अलग कर लिया है, बाकी बचा जो इसका छिलका इसे हम हटा देंगे। अब हमें गैस को एक बार फिर से ऑन करना है और सूप को हम गर्म करेंगे और साथ ही इसमें हम डाल देंगे एक चुटकी कलर। कलर डालने से इसमें जो टमाटर का सूप है वो बहुत अच्छा दिखता है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक बाउल में दो चम्मच cornflour और उसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। अब हमें घोल को थोड़ा-थोड़ा करके यहाँ पे टमाटर के सूप के ऊपर डालना है। इसे हम तीन से चार बार में इस पे डालेंगे और लगातार बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें घोल को डालते जाएं और इसे बीच-बीच में चलाते रहें। तो मैंने यहाँ पे सारे घोल को इसमें डाल दिया है। अब इसे हम एक बार फिर से अच्छे से उबाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा टमाटर का सूप है कितना थिक हो चुका है। आप भी इसी तरीके से Tomato soup को घर पे बना सकते हैं। तो हमारा Tomato soup में एक उबाल आ चुका है, तो इसे थोड़ी देर और चला लेंगे हम। अब ये Tomato soup में जो झाग बन रहा है इसे हम निकाल देते हैं। ये थोड़ा सा ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो अभी आप इसे निकालें, अदरवाइज़ इसे आप ऐसे भी रहने दे सकते हैं। तो हमारा Tomato soup बनके तैयार है। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे एक सर्विंग बाउल में अब निकाल लेंगे।
तो फ्रेंड्स, हमारा होटल जैसा Tomato soup बनके तैयार है। इसमें अगर थोड़ी सी क्रीम डाल देंगे तो क्रीम ऑफ Tomato soup बन जाता है। इसकी थिकनेस, कलर की रिचनेस, साथ ही इसका टेस्ट बहुत बढ़िया है। साथ ही इसका बेस्ट पार्ट ये है, बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है। आप भी इसी तरीके से एक बार Tomato soup को घर पे बना सकते हैं। आपको मेरा Tomato soup बनाने का तरीका कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, रेसिपी अगर अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं एक और Delicious Recipe के साथ। Thank you for your watching.